सभी साथियों का नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे RPSC assistant professor 2020 के जो पैटर्न है उसके पेपर, थर्ड पेपर जो कि सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन है। 2014 की जो वैकेंसी में थर्ड पेपर हुआ था राजस्थान जीके का, वो पेपर आज के इस वीडियो में हम पूरा विश्लेषण करने वाले हैं। मेरा मानना है अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो 5 से लेकर 10 प्रश्न इस वीडियो से मिलने की पूरी संभावना रहेगी। तो बिना किसी देरी के हम जल्दी से थर्ड पेपर जो 2014 में हुआ था वो देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। ये आ गए हम पेपर पर, ये पेपर थर्ड पेपर है और ये 24 अप्रैल 2016 को ये हुआ था। इस पेपर में देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन है रम्मत क्या है। देखिए ये क्वेश्चन आया था तो रम्मत सीधी सी बात है, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन 3, एक लोक नाट्य है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं, मोरचंग क्या है। देखिए मोरचंग कितनी ही बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसका राइट आंसर है मोरचंग वाद्य यंत्र है और ये वाद्य यंत्र सुशीर वाद्य यंत्र है मित्रों, याद रखें। इसको लेकर एक मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है जिसमें कलाकारों को बजाते हुए मोरचंग को बताया गया है। देखिए ये जिस प्रकार ढोलक वाद्य यंत्र है तो हम जानते हैं अवनद वाद्य यंत्र है, क्योंकि ढोलक को हमने बजाते हुए देखा है लेकिन मोरचंग को हमने देखा नहीं है, इसलिए इसमें कंफ्यूज होते हैं, नाम चंग का आ रहा है, इस कारण हम अवनद वाद्य कर देते हैं, लेकिन मोरचंग सुशीर वाद्य यंत्र है। इसको लेकर एक मैंने वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मोरचंग बजाते हुए कलाकार और मोरचंग पूरा दिखाया गया है, फोटो भी दिखाई गई है, तो उसको देखकर आप बिल्कुल वाद्य यंत्र वाले सेक्शन में कंप्लीट हो सकते हैं। यानी हमें राजस्थान के वाद्य यंत्र भी इसमें पढ़ने हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शासक जालोर के चौहान वंश से संबंधित नहीं था? तो देखिए जो तीसरा क्वेश्चन है इसका राइट आंसर ऑप्शन ए वत्सराज, ये नहीं था। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, बौद्ध धर्म से संबंधित पुरातात्विक अवशेष कहाँ मिले हैं? राइट आंसर है ऑप्शन ए बेराट में मिले हैं। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं, 1857 में कोटा में विद्रोह का नेता कौन था? राइट आंसर है ऑप्शन 3 जयदयाल। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं, कौन सा मेला वर्ष में 2 बार आयोजित होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 4 करणी माता का जो मेला है 2 बार जो नवरात्रा आते हैं उनमें आयोजित होता है। क्वेश्चन नंबर सातवां देखते हैं, बीकानेर के मथेरण समुदाय के संबंध में दिए गए निम्नलिखित कथनों को सावधानी से पढ़िए और कौन सा सही है ये बताया गया है। तो इसमें देखिए बीकानेर चित्र शैली के विकास में इनका जो मथेरण समुदाय है उनका प्रचुर योगदान है, राइट आंसर है। क्वेश्चन 7 का दूसरा पॉइंट देखते हैं, महाराजा अनूप सिंह के काल में मथेरण समुदाय को संरक्षण दिया गया था, राइट बात है। क्वेश्चन नंबर जो सेवन है इसका तीसरा पॉइंट है, मथेरण विशेषकर शासकों के व्यक्तिगत चित्र उकेरने के लिए जाने जाते हैं, राइट। मथेरण जो अपने आप को महात्मा भी कहते हैं, एक जैन समुदाय है, ये भी बात सही है, यानी कि इसके चारों ऑप्शन सही है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, तीमणियाँ पहना जाता है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन टू, महिलाओं द्वारा गले पर तीमणिया नामक आभूषण पहना जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, एक तरफ बोली है और उस दूसरी तरफ जिला है, उसको सुमेलित करना है। तो इसका देखिए जो जगरोती है करौली में, और इसके अलावा हम देखते हैं ढाटी ये बाड़मेर, नागरचोल टोंक और धावड़ी उदयपुर, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की, दसवीं शताब्दी का प्रसिद्ध अंबिका मंदिर कहाँ कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन तीन जगत में है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, मेवाड़ पुकार क्या है? तो ये सबको पता है, मोतीलाल तेजावत द्वारा मेवाड़ मेवाड़ द्वारा तैयार एक मांग पत्र था जो मेवाड़ महाराणा को प्रस्तुत किया गया था, जिसको मेवाड़ पुकार के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, गलत युग्म को चुनिए। तो जो बारहवां क्वेश्चन है इसका गलत युग्म है ऑप्शन नंबर टू राधा सत्यप्रकाश जोशी, जबकि बादली चंद्रप्रकाश देवल राइट आंसर, मेघमाल सुमेर सिंह शेखावत, बाथा में भूगोल ये हरीश बादानी की। यानी यहाँ पर इस पेपर को देखकर आप ये अनुमान लगा सकते हैं राजस्थान साहित्य और साहित्यकार को याद करना है, यहाँ पर डीपली क्वेश्चन पूछा गया है तो आपको डीपली याद करने पड़ेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, राजस्थान में किस भौतिक क्षेत्र में मुकुंदरा की पहाड़ियाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन टू हाड़ौती का पठार, हाड़ौती पठार में मुकुंदरा की पहाड़ियाँ हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, अनास, एराव व सोम जिस नदी की सहायक नदियां हैं वो कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए माही नदी की सहायक नदियां हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, डेगाना जिस खनन के लिए, जिसके खनन के लिए जाना जाता है, तो डेगाना वागरी जो कि टंगस्टन खनिज निकाला जाता है नागौर में, ये इसका राइट आंसर है। दोस्तों यहाँ पर मैं पूरा केवल आंसर क्वेश्चन और आंसर ही हम डिस्कशन करेंगे, इनको नेक्स्ट वीडियो में मैं पूरा, ये वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं हो तो नेक्स्ट वीडियो में मैं सारे क्वेश्चन का पूरे डाउट क्लियर करके पूरा डिस्कशन हम करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं, निम्न में से कौन से जिलों का युग्म राजस्थान में कत्था का मुख्य उत्पादक है? तो देखिए सोलहवें का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए उदयपुर एवं चित्तौड़गढ़। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं, राष्ट्रीय मरु उद्यान को किस नाम से भी जाना जाता है? तो जो मरु उद्यान है उसे हम जीवाश्म उद्यान के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से कौन सी परंपरागत जल संरक्षण की विधि नहीं है? तो देखिए इसमें ये चारों ही ऑप्शन राइट है, लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन के इंग्लिश वाले सेक्शन को देखेंगे तो इसमें देखिए जो तीसरा ऑप्शन है तालाब, इसको टैंक कर रखा है, तो ये तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। वैसे RPSC ने इस क्वेश्चन को डिलीट किया था, लेकिन जब क्वेश्चन का आंसर दे उस समय अंग्रेजी वाले पार्ट को भी ज़रूर देखें। अगर किसी क्वेश्चन में कन्फ्यूजन है तो अंग्रेजी वाले पार्ट को ज़रूर देखें। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं, प्राकृतिक संसाधनों की प्रकृति एवं उपलब्धता के आधार पर वर्तमान में राजस्थान के औद्योगिक विकास में निम्न में से किस निवेश आधारित उद्योग को उद्योगों का समूह सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन टू, खनिज आधारित। क्वेश्चन नंबर देखिए, राजस्थान में ज़्यादा खनिज है, दूसरे नंबर पर आता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्न में से कौन सी नस्ल राजस्थान में ऊंट से संबंधित है? ऊंट की नस्ल पूछी है तो गुरुहा ये राजस्थान में ऊंट की नस्ल है। देखिए यहाँ पर विभिन्न पशुओं की नस्लें भी याद करनी हैं और डीपली क्वेश्चन यहाँ काफ़ी आ रहे हैं तो डीपली आपको याद करने पड़ेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, राजस्थान में किस जनगणना वर्ष में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर अंकित की गई थी राजस्थान में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, उन्नीस सौ इक्यासी में जो जनसंख्या वृद्धि दर थी वो सर्वाधिक थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, राजस्थान के निम्नांकित किन जिलों में लाल लोम मृदा पाई जाती है? ये क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम में पूछा जा रहा है। राइट आंसर है ऑप्शन तीन, बांसवाड़ा और डूंगरपुर में लाल लोम मृदा पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान वानिकी और जैव विविधता परियोजना का उद्देश्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन तीन, बाढ़ नियंत्रण। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, राजस्थान में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? तो ये देखिए, शीतकाल में जो वर्षा होती है पश्चिम विक्षोभ से होती है, जिसको हम मावठ के नाम से जानते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option four. Question number twenty five, Sirohi जिले में तीव्र ढाल युक्त एवं कटी फटी जो पहाड़ियाँ हैं उनका स्थानीय नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर है option one, Bhaker. Question number twenty six देखते हैं, कौन सी नदी अंतःप्रवाहित नदी नहीं है? तो देखिए नदियों के और ज्योग्राफी के काफ़ी क्वेश्चन आए हैं, लेकिन ज़्यादातर डीपली है तो आपको डीपली ज़रूर पढ़ाई करनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, अंतःप्रवाहित नदी नहीं है, तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन फोर, खारी। ये अंतःप्रवाही नदी नहीं है, बाकी तीनों अंतःप्रवाहित नदियां हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, सन 2011-12 में राजस्थान के निम्न जिलों में से किस जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन तीन, उदयपुर। देखिए वन से संबंधित क्वेश्चन भी आ रहे हैं और अभी जनगणना जो सॉरी पशु गणना भी हुई थी, तो उस पशु गणना के क्वेश्चन भी काफ़ी आएंगे, जनगणना के क्वेश्चन भी काफ़ी आ रहे हैं। तो जनगणना और पशु गणना वाले टॉपिक और जो राजस्थान के करंट अफेयर से संबंधित उन पर विशेष फोकस करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, राजस्थान में कौन सी भेड़ की नस्ल नहीं है? तो देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, मालवी। ये भेड़ की नस्ल नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, वर्ष 2011 में राजस्थान में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत कितना था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर, 24.90, ये नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, राजस्थान में वालरा कृषि का एक प्रकार है। देखिए वालरा कृषि ये स्थानांतरित कृषि का ही एक प्रकार है जो दक्षिणी राजस्थान में बांसवाड़ा वाले क्षेत्र में की जाती है। इसका राइट आंसर हो गया option A. Question number thirty one, Magra क्षेत्र विकास कार्यक्रम राजस्थान में कब प्रारंभ किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन तीन, 2005 और 6 में ये मगरा क्षेत्र विकास कार्यक्रम शुरू किया गया था। बीसलपुर बांध किस नदी पर स्थित है? तो देखिए जो बीसलपुर बांध है वो बनास नदी पर स्थित है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन टू, बनास नदी पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, अनुसूचित जाति जाति की कितनी महिलाएं चौदहवीं राजस्थान विधानसभा का की सदस्य बनी हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, बारह। बारह महिलाएं विधानसभा की सदस्यता सदस्य बनी थी चौदहवीं विधानसभा की। देखिए विधानसभा के क्वेश्चन भी काफ़ी पूछे गए हैं, तो विधानसभा से संबंधित सारे क्वेश्चन जरूर देखने चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, राजस्थान का कौन सा कौन सा विधानसभा क्षेत्र एक से अधिक जिलों में फैला हुआ है? 2013 की जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसके अनुसार पूछा है, तो इसका सही ऑप्शन है, उत्तर होगा option A, Nathdwara. Question number thirty five, Rajasthan संविधान के कौन से अनुच्छेद अधीनस्थ न्यायालयों से संबंधित है? तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन तीन, अनुच्छेद 233 से दो सौ सैंतीस, ये अधीनस्थ न्यायालयों से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं, राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये राइट आंसर है एस के घोष, ये राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, कथनों पर विचार कीजिए। राजस्थान में लोकायुक्त संस्था की स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी। ऑप्शन नंबर इसका जो दूसरा, न्यायमूर्ति I D दुआ राजस्थान राज्य के पहले लोकायुक्त थे। अब इनमें से सही है, दोनों ही कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन क्वेश्चन थर्टी फाइव का सही उत्तर ऑप्शन तीन। क्वेश्चन थर्टी एट, राजस्थान में लोकायुक्त का कार्यकाल क्या होता है? देखिए ये प्रश्न RPSC के द्वारा डिलीट किया गया है, तो चलिए आगे देखते हैं, क्योंकि अब देखते हैं आगे का क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी नाइन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपबंध करता है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन तीन, अनुच्छेद एक सौ तिरपन। देखिए यहाँ संविधान में अनुच्छेद भी काफ़ी पूछे जा रहे हैं, तो अनुच्छेदों अनुच्छेदों पर भी विशेष फोकस करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, राजस्थान महिला आयोग का कार्य निम्न में से नहीं है। महिला आयोग का कार्य कौन सा नहीं है? तो देखिए महिला उत्पीड़न से संबंधित शिकायतें सुनना है बिल्कुल, महिलाओं के संवैधानिक प्रावधानों के पर निगरानी रखना, महिला सशक्तिकरण हेतु प्रयास करना, महिला उत्पीड़न के दोषियों को दंडित करना, ये महिला आयोग का कार्य नहीं है। ये सुझाव दे सकती है, लेकिन ये आयोग सुझाव दे सकता है, लेकिन दंडित करने का कार्य नहीं किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो गया option four. Question number forty one, Rajasthan में छावनी बोर्ड की स्थापना कहाँ की गई थी? इसका राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट नसीराबाद में की गई थी। क्वेश्चन नंबर 42, राजस्थान में राज्य निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन टू उन्नीस सौ चौरानवे में राजस्थान में राज्य निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था। निम्न में से कौन सी पंचायत समिति एम पावर परियोजना का लाभार्थी नहीं है? तो इसका राइट आंसर है option four Bilara. Question number 44, चौदहवीं विधान राजस्थान विधानसभा की कार्य संचालन परामर्शदात्री समिति के अध्यक्ष कौन है? देखिए राजस्थान विधानसभा के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जा रहे हैं और उसकी जो समितियां हैं और उनके अध्यक्ष के बारे में भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो विधानसभा से संबंधित सारे ही क्वेश्चन आपके क्लियर होने चाहिए। तो 44 का जो राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट कैलाश चंद्र मेघवाल। देखिए कार्य संचालन और परामर्शदात्री जो समिति होती है उसका अध्यक्ष, उसका जो अध्यक्ष होता है वो विधानसभा अध्यक्ष ही होता है। क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं, चौदहवीं विधानसभा में राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक महिला विधायक निर्वाचित हुई थी? तो इसका right answer option first Ganganagar से सर्वाधिक महिलाएं विधायक निर्वाचित हुई थी। क्वेश्चन नंबर 46, विधानसभा चुनाव में अस्पष्ट बहुमत के कारण राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? तो ये उन्नीस सौ सड़सठ में लागू किया गया था। राइट आंसर ऑप्शन तीन। क्वेश्चन 47, निम्नांकित में से राजस्थान विधानसभा के प्रथम गैर कांग्रेसी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर है first fourth Lakshman Singh. Question number 48, Rajasthan में 31 मार्च 2016 तक पंचायत समितियों की कुल संख्या कितनी है? तो उस समय थी ऑप्शन टू दो सौ पचानवे। क्वेश्चन 49, राजस्थान में आखिरी बार जब राष्ट्रपति शासन लगाया गया था तो यहाँ के राज्यपाल कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन टू एन चेन्ना रेड्डी। देखिए विधानसभा राज्यपाल से काफ़ी क्वेश्चन पिछली बार पूछे गए थे और विभिन्न आयोगों की स्थापना के बारे में क्वेश्चन पूछे गए थे, अनुच्छेद बार बार पूछे जा रहे हैं, विभिन्न पशुओं की नस्लें पूछी जा रही है, जनगणना, इन विषयों पर विशेष फोकस किया गया है, तो इन पर डीपली तैयारी होनी चाहिए। क्वेश्चन 50, किस विधानसभा चुनाव में राजस्थान विधानसभा की सदस्य संख्या एक सौ चौरासी से बढ़ाकर 200 की गई थी? तो ये जो छठी विधानसभा का जो चुनाव हुआ था उसमें एक सौ चौरासी से बढ़ाकर 200 की गई थी। क्वेश्चन नंबर 51, राजस्थान में किस वर्ष में एकीकृत जल ग्रहण विकास कार्यक्रम प्रारंभ हुआ था?
तो उन्नीस सौ नेवासी में इसकी शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन 52 देखते हैं, जनवरी 2016 में किस जिले में जिला कलेक्टर ने चरण पादुका योजना चलाई थी? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, जालोर जो के कलेक्टर थे उनके द्वारा ये योजना चलाई गई थी। क्वेश्चन नंबर 53, यानी इस पेपर का हम आकलन करें तो इसमें राजस्थान के करंट अफेयर्स भी काफ़ी पूछे गए और वो भी डीपली पूछे गए थे। क्वेश्चन 53, राजस्थान में कर राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन 2 वेट। क्वेश्चन 54 देखते हैं, एपीएमसी अधिनियम राजस्थान में किस उद्देश्य से लागू किया गया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन 3, कृषि उत्पादों के विपणन को सुविधा देने के लिए किया गया था। क्वेश्चन 55 देखते हैं, वर्ष 2014-15 में राजस्थान के स्थिर मूल्यों पर जीडी पर जीएसडीपी में सेवा क्षेत्र का कितना योगदान था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट 50%। 56, वर्ष 2016-17 के लिए राजस्थान राज्य का अनुमानित राजस्व घाटा कितने प्रतिशत था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन 2, 2.99%। क्वेश्चन नंबर 57, राजस्थान में ऊर्जा की धारित शक्ति में ताप ऊर्जा का लगभग कितना अनुपात है? ताप ऊर्जा, ताप ऊर्जा इसका 60% योगदान है। क्वेश्चन 58, पशुपालन सहित 2014-15 में राजस्थान राज्य के शुद्ध सकल घरेलू उत्पादन में कृषि का योगदान कितना था? तो ये क्वेश्चन डिलीट किया गया है। क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं, विश्व बैंक की report ease of doing business 2015 के अनुसार राजस्थान का क्रमांक भारत देश के अंदर कौन सा था? तो ये छठे नंबर पे राजस्थान था उस समय। क्वेश्चन नंबर 60 देखते हैं, राजस्थान में पशुधन के लिए निःशुल्क दवा योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो निःशुल्क पशु दवा योजना 2012 में शुरू हुई थी। क्वेश्चन नंबर 61, राजस्थान ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 3, उन्नीस सौ पिचासी में इसकी राजस्थान ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर 62, उदय योजना का संबंध किससे है? तो जो उदय योजना है ये विद्युत वितरण कंपनियों को वित्तीय स्थिरता देने से संबंधित ये योजना है। इसका ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर 63, राजस्थान सरकार की भामाशाह रोजगार सृजन योजना केंद्र सरकार की किस योजना के साथ जोड़ी गई है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट, मुद्रा योजना के साथ ये भामाशाह रोजगार सृजन योजना जोड़ी गई है। क्वेश्चन 64, राजस्थान विनियोग प्रोत्साहन योजना 2014 किन पर लागू होगी? तो देखिए ये जो नए और वर्तमान में उद्यम जो नए उद्योग स्थापित करने के लिए विनियोग कर रहे हैं ये भी राइट है। वर्तमान उद्यमी जो उद्योग विस्तार के लिए विनियोग कर रहे हैं ये भी सही है। बीमार उद्योग जो पुनः उत्थान के लिए कर रहे हैं ये भी राइट है। यानी चारों ही कथन इसमें राइट है। क्वेश्चन नंबर 65 राजस्थान में निर्मल ग्राम पुरस्कार योजना किस उद्देश्य से प्रारंभ की गई थी? तो देखिए ये किसी पंचायत समिति में सैनिटेशन के लिए वांछित स्तर को प्राप्त करने के लिए निर्मल ग्राम पुरस्कार योजना शुरू की गई थी। देखिए दोस्तों वीडियो ज़रूर थोड़ा लंबा हो रहा है, इसलिए मैंने इसमें सारे पूरा इसको क्लियर करके हर क्वेश्चन का डायरेक्ट आंसर बता रहा हूं। और नेक्स्ट वीडियो में अगर आपका अच्छा रिस्पांस मिलेगा तो नेक्स्ट वीडियो में इसके सारे जो क्वेश्चन है उसके पूरे हम समझेंगे, पूरी व्याख्या सहित मैं आंसर बताऊंगा। क्वेश्चन 66, राजस्थान में वर्ष 2014-15 में प्रचलित कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री बहत्तर हज़ार एक सौ छप्पन रुपये। 67 राजस्थान की पहली प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण योजना कौन सी है? तो इसका भामाशाह योजना, ऑप्शन टू राइट है। 68 राजस्थान में 19वीं पशु गणना किस वर्ष में की गई थी? 2012 में 19वीं पशु गणना की गई थी। क्वेश्चन 69 राजस्थान के किस जिले में जिप्सम का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो ये क्वेश्चन डिलीट किया गया है। क्वेश्चन नंबर 70 देखते हैं। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र की जो सेवर में है, भरतपुर में है, उसकी स्थापना कब हुई थी? तो जो इसका राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट उन्नीस सौ तिरानवे में। क्वेश्चन 71 जिला नवाचार कोष की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये जो तेरहवां वित्त आयोग था उसके द्वारा की गई थी। क्वेश्चन नंबर 72 महात्मा गांधी पुस्तकालय योजना की घोषणा राजस्थान के किस बजट में की गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन दो हज़ार तेरह चौदह में की गई थी। क्वेश्चन नंबर 73 चौदहवीं राजस्थान विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता है, तो इसका right answer option first Rameshwar Lal Dudi. Question number 74 Rajasthan का केंद्रीय विद्यालय किस जिले में अवस्थित है? तो ये किशनगढ़ अजमेर में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर लास्ट और 75 जिला और राजस्थान के वन विभाग द्वारा जारी शुभंकर के त्रुटिपूर्ण युग्म को पहचानिए। तो अगर हम इसका जो ये देखते हैं, सॉरी 75 से 100 क्वेश्चन है, तो 75 का जो राइट आंसर है तीसरा दौसा का जो शुभंकर है वो मगर नहीं है, यानी ये तीनों राइट है और ये नहीं है। अब देखते हैं 76 सोलहवीं। देखिए दोस्तों वीडियो ज़रूर लंबा हो रहा है तो आप पूरा वीडियो देखें और आपका जो कमेंट ज़रूर करें आप, और एक प्यारा सा लाइक करें ताकि और भी हम अच्छे से अच्छे वीडियो बना सकें। क्वेश्चन नंबर 76 सोलहवीं लोकसभा में राजस्थान से निर्वाचित महिलाओं की संख्या कितनी थी? तो जो इसका राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट एक महिला उस समय निर्वाचित हुई थी। केंद्र सरकार की स्मार्ट सिटी योजना के प्रथम दौर में चयनित राजस्थान के दो नगर कौन से हैं? तो जयपुर और उदयपुर।
दूसरा राइट है। क्वेश्चन 78, 2015 में भारत रूस का संयुक्त सैन्य अभ्यास कहाँ हुआ? तो 78 का राइट है ऑप्शन 2 बीकानेर। देखिए यहाँ पर इंडियन जो करंट अफेयर्स है, भारतीय जो भारतीय राजस्थान के साथ साथ भारत के करंट अफेयर्स भी पूछा गया ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 79, संगठन जिसे वन विकास और वन्यजीव सुरक्षा की दृष्टि से 2015 का अमृता देवी पुरस्कार दिया गया था, तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट जलधारा विकास संस्थान भीलवाड़ा को दिया गया था 2015 में अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार। क्वेश्चन 80, राजस्थान राज्य बजट 2016-17 में नया तकनीकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाना प्रस्तावित किया गया है? तो ये बीकानेर में स्थापित किया गया था। तो देखिए बजट के क्वेश्चन भी काफ़ी पूछे गए हैं, यानी एट्टी, एट्टी वन शगुन चौधरी का संबंध निशानेबाजी की किस स्पर्धा से है? तो डबल ट्रैप स्पर्धा, ऑप्शन 3 राइट आंसर है। क्वेश्चन 82, ये जो नंदगढ़ के बारे में पूछा गया है, तो नंदगढ़ का जो राइट आंसर है, देखिए अनाथ बच्चों को घर प्रदान करना इसका उद्देश्य नहीं है। यह योजना आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन में सामुदायिक सहभागिता को बढ़ावा देने के लिए प्रारंभ की गई थी, ये राइट है। इस योजना के तहत एकल कामकाजी महिलाएं, ये नहीं है, यानी इसका राइट आंसर ऑप्शन 3। जितेंद्र राय गोयल कौन है? देखिए जितेंद्र राय गोयल अध्यक्ष राजस्थान राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष थे, ये इसका राइट आंसर है। देखिए करंट अफेयर्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं ये। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 84, संसदीय सचिव को उनके प्रतिनिधि वाले विधानसभा क्षेत्र के साथ युग्म को पहचाननी, तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन 2 विश्वनाथ मेघवाल गुढ़ा मलानी से चुनकर आए हैं। क्वेश्चन 85, ऑपरेशन सर्द हवा का संबंध किससे है? तो ये सीमा सुरक्षा बल द्वारा भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर सर्दी के समय चलाया जाता है। क्वेश्चन 86, राजस्थान में नए जिलों के गठन के प्रस्तावों पर विचारार्थ उच्च स्तरीय समिति बनाई गई थी, उसके अध्यक्ष कौन है? तो इसका राइट आंसर है परमेश चंद्र कमेटी बनाई गई थी। 87, महाराणा मेवाड़ फाउंडेशन द्वारा 2016 में हकीम खां सूर पुरस्कार, हम हकीम खां सूरी पुरस्कार की दिया गया था, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन 3 प्रसून जोशी को दिया गया था उस समय। देखिए करंट अफेयर की क्वेश्चन काफ़ी पूछे गए थे, यानी लगभग 5 से 6 महीने का पिछला करंट पूछा गया है। 88, प्रथम संविधान दिवस मनाया गया था, इसका राइट आंसर ऑप्शन 3 26 नवंबर 2015 को पहला संविधान दिवस मनाया गया था। क्वेश्चन 89, अनुसूचित क्षेत्रों के अलावा राजस्थान में जिला परिषद और सीटों पर चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों के लिए शैक्षिक योग्यता 10वीं उत्तीर्ण रखा गया था, तो तीसरा ऑप्शन राइट है। 90, हाल ही में दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया के साथ राजस्थान सरकार ने कौन से समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका right answer option 2 sister state समझौता ये किया गया था दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया के साथ राजस्थान का। 91 राजस्थानी भाषा के लिए 2015 का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो तीन इसका राइट आंसर है मधु आचार्य आशावादी। अब देखते हैं 92 किस देश की हॉकी अकादमी के साथ राजस्थान क्रीड़ा परिषद की हॉकी अकादमी ने उच्चतर कोचिंग के लिए नवंबर 2015 में एमओयू पर हस्ताक्षर किए थे? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री नीदरलैंड। देखिए करंट अफेयर्स के उस समय के क्वेश्चन लगभग 10 से 15 क्वेश्चन करंट अफेयर्स के पूछे गए थे, तो करंट अफेयर्स पे भी अच्छी पकड़ होनी चाहिए। क्वेश्चन 93 राजस्थान में अशोक का शिलालेख कहाँ प्राप्त हुआ था? तो ये बेराट में प्राप्त हुआ था। ऑप्शन थ्री राइट है। निम्न में से राजस्थान के किस स्थान पर सोमेश्वर मंदिर स्थित है? तो सोमेश्वर मंदिर है किराड़ू बाड़मेर में, इसका ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन 95 निम्न में से राजस्थान का कौन सा सिंधु स्थल घग्गर नदी के किनारे स्थित था? तो देखिए जो घग्गर नदी के किनारे स्थित था वो कालीबंगा जो कि हनुमानगढ़ में है, वो घग्गर नदी के किनारे स्थित थी, स्थित है ये। क्वेश्चन नंबर 96 किस चित्र शैली में मतीराम रचित 19वीं शताब्दी की हिंदी साहित्यिक रचना रसराज का चित्रण हेतु विषय के रूप में प्रयोग किया गया है? तो देखिए 96 का जो right answer option first Marwar, Marwar चित्रशैली। क्वेश्चन 97 नेजा क्या है? देखिए नेजा ये रामदेव जी की पंचरंगी जो ध्वजा होती है उसे हम नेजा के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन 98 सीताराम साधु का संबंध किस आंदोलन से था? तो साधु सीताराम दास का संबंध बिजोलिया किसान आंदोलन से था। तीसरा ऑप्शन इसका राइट है। मेवाड़ भील कॉर्प्स किस वर्ष स्थापित की गई थी? तो ये अठारह में मेवाड़ भील कोर की स्थापना हुई थी, कॉर्प्स की स्थापना हुई थी। हंड्रेड और लास्ट क्वेश्चन, राणा सांगा और बाबर के बीच ऐतिहासिक युद्ध कहाँ हुआ था? तो देखिए राणा सांगा और बाबर के बीच खानवा में युद्ध हुआ था 1527 में। देखिए यहाँ पर आज हमने assistant professor का 2014 की जो भर्ती थी जिसका 2016 में पेपर हुआ वो डिस्कस किया। यहाँ पर विधानसभा से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे और करंट अफेयर्स के 15 के लगभग क्वेश्चन पूछे गए थे और विभिन्न पशुओं की नस्लों के बारे में पूछा गया था। तो इस आप पेपर को देखकर एक आइडिया लगा सकते हैं कि आने वाला पेपर किस प्रकार होगा। दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें और साथ में एक अच्छा कमेंट करके बताएं ताकि आने वाले वीडियो में हम और अच्छे से अच्छे वीडियो बना सकें। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you.